Now, word of insects. अब हम किसके बारे में पढ़ेंगे? कीडे पतंगों के बारे में. इंसेक्ट हम किसे कहते हैं? जो छोटे-छोटे कीट पतंगे होते हैं, उन्हें हम इंसेक्ट कहते हैं. ग्रास होपर, जिससे हम क्या कहते हैं? केकडा कहते हैं. स्नेल, केटर्पिलर, केटर्पिलर भी बहुत छोटा सा होता है. और केटर्पिलर बड़ा होकर क्या बन जाता है? बटर्फ्लाइ, दें कॉक्रेज, कॉक्रेज से तो भई मुझे बहुत डर लगता है. ये कैसा होता है? ब्राउन कलर का यह चलता भी है और उड़ भी सकता है then scorpion housefly मक्खी बच्चो अगर आप अपने घर को या कहीं सी और जगा को गंदा रखेंगे तो वहाँ पर क्या आजाती है मक्खी आजाती है housefly कभी भी हमें अपने खाने को खुला नहीं छोड़ना चाहिए खाने की चीजों को हमेशा डखकर रखना चाहिए देन लेडी बग लेडी बग देखो कितना लगता तो बहुत सुन्दर अच्छोटा सा होते हैं कौन से कलर का रेड कलर का और उसके उपर क्या होते हैं ब्लाग डॉट्स होते हैं देन बटरफ्लाइ सबसे सुन्दर इंसेक्ट बटरफ्लाइ बटरफ्लाइ क्या करती है फूलों से रस को पीती है रस मतलब नेक्टर जिसे हम कहते हैं देन लिजार्ड मतलब छिपकली आप सबके घरों में छिपकली होगी छिपकली क्या होती है दीवार पर चलती है और कीडों को खा जाती है छिपकली की बहुत लंबी टंग होती है देन हनी बी हनी बी कहते हैं मदू मखी को मर हनी बी से हमें मिलता है शहद मीठा मीठा शहद देन ड्रेगन फ्लाइ फ्लावर फ्लावर मतलब फूल जितनी भी यह बटरफ्लाइ या हनी बी और ड्रेगन फ्लाइ है यह किस पर आकर बैठते हैं फ्लावर पर आकर बैठते हैं स्नेल भी देखो कहां बैठी है हरे पत्ते पर बैठी है आफ्टर देन आंट आंट किसे कहते हैं हम चीटी को यह बहुत छोटी होती है लेकिन काटती बहुत जोड से है जैसे डेंगू, मलेरिया ये सब किससे फैलता है मॉस्किटों से फैलता है तो इसलिए हम कहते हैं कि हमेशा अपने घर को साफ रखें जिससे मॉस्किटों नहीं हाए और कई बार क्या होता है, हम गर्मियों में कूलर यूज करते हैं, तो हमें कूलर के पानी को भी time to time change करना चाहिए, वरना उसमें क्या आजाएंगे, बहुत सारे mosquitoes आजाएंगे, then spider, spider मतला मकडी, आपने देखा है, spider अपना घर खुद बनाता है, जिसे हम web कहते हैं, या जाला कहते हैं,